क्या आप जानते हैं हर गाड़ी के टायर काले रंग के ही क्यों होते हैं, जबकि छोटे बच्चों की साइकिलों के टायर तो सफ़ेद, लाल, पीले या दूसरे रंग के भी होते हैं। आखिर टायर बनाने वाली कंपनी सफ़ेद, पीला, नीला, हरा, गुलाबी या किसी और कलर का टायर क्यों नहीं बनाती है? यह सवाल आपके मन में कभी न कभी जरूर आया होगा। आपको बता दें, भारत ही नहीं विदेशों में भी गाड़ियों के टायर काले रंग के ही होते हैं। इसके पीछे एक बहुत बड़ा गहरा राज छिपा हुआ है। आखिर टायर बनाने वाली सभी कंपनियां टायर का रंग काला ही रखना पसंद करती है, ऐसा क्यों? तो चलिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं आखिरकार टायर का रंग हमेशा काला क्यों होता है।
Show starts in three, two, one, go.
Tyre बनाने की प्रक्रिया को वल्कनाइजेशन कहा जाता है। और आपको बता दें, टायर रबड़ से बनता है, लेकिन प्राकृतिक रबड़ का रंग स्लेटी रंग होता है। तो फिर आखिरकार टायर काला कैसे हो जाता है? तो आपको बता दें, दरअसल टायर बनाते समय रबड़ का रंग बदला जाता है और ये स्लेटी से काला हो जाता है। टायर बनाने के लिए रबड़ में काला कार्बन भी मिलाया जाता है, जिससे रबड़ जल्दी नहीं घिसता है। अगर सादा रबड़ का टायर दस हज़ार किलोमीटर चलता है तो कार्बन मिला हुआ टायर एक लाख किलोमीटर या उससे अधिक चल सकता है। अगर टायर में साधारण रबड़ लगा दिया जाए तो यह जल्दी ही घिस जाएगा और ज़्यादा दिन नहीं चल पाएगा। इसलिए इसलिए इसमें काला कार्बन और सल्फर मिलाया जाता है, जिससे टायर काफ़ी दिनों तक चलता है। आपको बता दें कि काले कार्बन की भी कई श्रेणियां होती है। रबर मुलायम होगी या सख्त, यह इस बात पर निर्भर करेगा कि कौन सी श्रेणी का कार्बन उसमें मिलाया जाता है। मुलायम रबड़ के टायरों की पकड़ बहुत मजबूत होती है, लेकिन वे जल्दी घिस जाते हैं, जबकि सख्त टायर आसानी से नहीं घिसते हैं और ज़्यादा दिन तक चलते हैं। टायर बनाते वक्त इसमें सल्फर भी मिलाया जाता है और कार्बन काला होने के कारण यह अल्ट्रावायलेट किरणों से भी बच जाता है। आपने किसी टायर को जलते हुए जरूर देखा होगा, तो आपने गौर किया होगा कि उसमें धुआं बहुत ही काला निकलता है। कारण भी यही ब्लैक कार्बन और सल्फर होता है। तो ब्लैक कार्बन और सल्फर मिलाने के कारण ही टायरों का रंग हमेशा काला होता है। और यह टायर में इसलिए मिलाया जाता है ताकि टायर को ज़्यादा दिन तक चलाया जा सके। अगर सल्फर और कार्बन नहीं मिलाया जाएगा तो टायर ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा। वैसे आप देखते होंगे कि बच्चों की साइकिलों में सफ़ेद, पीले और दूसरे रंग के टायर लगे होते हैं। इसका कारण है कि बच्चों को साइकिल रोड पे ज़्यादा नहीं चलती है और बच्चों के साइकिल में काला कार्बन नहीं मिलाया जाता है, इसलिए ये टायर ज़्यादा दिन तक नहीं चलते हैं और जल्दी घिस जाते हैं। इस तरह के टायर को निम्न कोटि का टायर भी कहा जाता है। यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट कीजिए और इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास फैलाइए। और ऐसे ही रोचक और मज़ेदार खबर पाने के लिए sunstar hotline को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।